Sample book, complimentary copy, supplementary, not for sale, अगर ऐसे टैग्स लगे हुए कुछ books आपको रिसीव होती हैं या आपकी लाइब्रेरी में हैं तो उनका क्या करना है। ये सारे के सारे जो मैंने टर्म्स आपको बताए हैं ये सब सिनोनियम्स हैं, यानी सैम्पल बुक या कॉम्प्लीमेंट्री आप एक ही चीज़ समझिए। कई बारी अक्सर ऐसा ही होता है कि आप किसी पब्लिशर से कुछ books मंगाते हैं एज सैम्पल देखने के लिए कि क्या वो सही हैं आपके लिए या नहीं, क्योंकि आप ऑर्डर प्लेस करने से पहले कंटेंट देखते हैं और बहुत बार जो पब्लिशर्स होते हैं वो खुद से विज़िट करते हैं अलग-अलग इंस्टीट्यूट को और कुछ ना कुछ सप्लीमेंट्री कॉपीज़ देते हैं अपनी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट में हर सब्जेक्ट की देकर जाते हैं जिस भी सब्जेक्ट में आपका इंस्टीट्यूशन डील कर रहा होगा, ताकि आपके जो वहाँ पे फैकल्टी मेंबर्स हैं वो उसको देखें और उन्हें सही लगता है तो वो उनको अपना फर्दर ऑर्डर प्लेस करें उन्हीं पब्लिशर्स से। तो वो जो books रिसीव होंगी आपको, जितनी भी कॉपीज़ उसकी हैं, उनका एक अलग सेक्शन बनाइए, वहाँ पे उनको प्रॉपर अरेंज करके रखिए। उनकी अगर बहुत ज़्यादा हैं और बहुत यूज़फुल हैं तो उनको नंबर अलग से देख सकते हैं। एक अलग रजिस्टर उनका मेंटेन होता है जिसमें उसकी सारी एंट्री होती है, कौन सी डेट को, कौन से पब्लिशर से, कौन से ईयर में ये books रिसीव हुई हैं, ताकि अगर अगली बार आपको सेम पब्लिशर से books मंगानी है तो आप उनके उस बुक को, प्रीवियस बुक को एक बार रेफरेंस के तौर पे देख सकें कि इसमें क्या-क्या था, क्या ये हमारे लिए यूज़फुल है, देख के और फिर दोनों को मैच करके और ऑर्डर दे सकते हैं। और ये सर्कुलेट भी होती हैं, बच्चे भी इसको यूज़ करते हैं, टीचर्स भी यूज़ करते हैं, इसलिए इनका रिकॉर्ड बनाकर रखें और उसमें स्टैंपिंग ज़रूर करें।